Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. आज हम आप लोगों को मानव में लिंग सहलग्न लक्षण को समझाएंगे, अर्थात sex linked character in human के बारे में बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो अंत तक ध्यान से देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। प्राणियों में कुछ आनुवंशिक लक्षणों की वंशागति उनके लिंग से संबंधित होती है, अर्थात सभी प्राणियों में उन विशिष्ट लक्षणों का नियमन करने वाले जीन्स लिंग गुणसूत्रों पर स्थित होते हैं। इस प्रकार के लक्षणों को लिंग सहलग्न लक्षण कहते हैं और उनकी वंशागति को लिंग सहलग्न वंशागति कहा जाता है। तो इस परिभाषा का अर्थ हुआ कि मानव में लैंगिक लक्षणों के जीन्स मुख्य रूप से लिंग गुणसूत्रों पर ही होते हैं। इन्हीं लक्षणों को ही लिंग सहलग्न लक्षण अथवा सेक्स लिंक्ड कैरेक्टर कहा जाता है और इन्हीं की वंशागति को लिंग सहलग्न वंशागति कहते हैं। मतलब इन्हीं लक्षणों का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाना ही लिंग सहलग्न वंशागति कहलाता है। तो आपको लिंग सहलग्न लक्षण और लिंग सहलग्न वंशागति क्या होती है समझ में आ गया होगा। बताते ही चलें कि लिंग सहलग्न वंशागति की खोज टी एच मॉर्गन ने की थी। इन्होंने ड्रोसोफिला मक्खी पर प्रयोग किए थे, यानी सबसे पहले टी एच मॉर्गन ने लिंग सहलग्न वंशागति की खोज की और ड्रोसोफिला पर प्रयोग किया था। लिंग सहलग्न लक्षणों की वंशागति की विशेषताएं जान लेते हैं कि कौन-कौन सी होती हैं। तो लिंग सहलग्न लक्षणों की दो विशेषताएं मुख्य रूप से हैं। पहली विशेषता है अप्रभावी लिंग सहलग्न रोग अधिकतर नर में पाए जाते हैं, क्योंकि उनमें केवल एक एक्स गुणसूत्र होता है और वाई गुणसूत्रों पर इनके लक्षणों के जीन नहीं पाए जाते हैं। अर्थात ऐसे रोग जो अप्रभावी लिंग सहलग्न होते हैं अथवा जो दिखते नहीं हैं या प्रकट नहीं होते हैं, वो ज़्यादातर मनुष्यों में अथवा नर में ही पाए जाते हैं। ऐसा होता क्यों है? तो पुरुषों में केवल एक ही एक्स गुणसूत्र पाया जाता है और दूसरा वाला वाई होता है और वाई गुणसूत्र पर इन कैरेक्टर्स के जीन नहीं पाए जाते हैं। यदि स्त्रियों की बात की जाए तो अप्रभावी लिंग सहलग्न रोग स्त्रियों में समयुग्मजी अवस्था अथवा होमोजाइगस कंडीशन में ही विकसित होते हैं। विषम युग्मजी अवस्था में ये रोग नहीं होते हैं। मतलब स्त्रियों में समयुग्मजी अवस्था में होते हैं लेकिन विषम युग्मजी अवस्था में नहीं पाए जाते हैं। तो कुल मिलाकर के इस पहली विशेषता का अर्थ हुआ कि अप्रभावी लिंग सहलग्न रोग अधिकतर पुरुषों में नहीं पाए जाते हैं। क्यों? तो बताया कि पुरुष में एक एक्स और एक वाई गुणसूत्र पाया जाता है और वाई प्रकार पर इन लक्षणों के जीन्स नहीं पाए जाते हैं, इसीलिए पुरुषों में ये नहीं होते हैं और स्त्रियों में दोनों गुणसूत्र एक्स एक्स ही होते हैं, तो समयुग्मजी अवस्था में रोग हो जाते हैं, लेकिन विषमयुग्मजी अवस्था में नहीं होते हैं। यहाँ पर दो वर्ड आए हैं, समयुग्मजी और विषमयुग्मजी। तो समयुग्मजी का अर्थ है जब किसी लक्षण के जोड़े के दोनों जीन्स समान होते हैं तो उसे समयुग्मजी या होमोजाइगस अंग्रेजी में अथवा ट्रू ब्रीडिंग कहा जाता है। और जब किसी लक्षण के जोड़े के दोनों जीन विपरीत लक्षणों वाले होते हैं अथवा तुलनात्मक लक्षणों वाले होते हैं तो उसे विषमयुग्मजी या संकर या हेट्रोजाइगस कहा जाता है। तो लिंग सहलग्न लक्षणों की ये हुई पहली विशेषता। अब आते हैं दूसरी विशेषता पर। दूसरी विशेषता है लिंग सहलग्न लक्षणों के जीन्स पिता से पुत्री में पहुंचते हैं, क्योंकि पुत्री में एक एक्स गुणसूत्र माँ से तथा दूसरा एक्स गुणसूत्र पिता से आता है। अर्थात सेक्स लिंक करेक्टर के जो जीन होते हैं वे पिता से पुत्रियों में जाते हैं, क्योंकि जब पुत्री होती है तो पिता का एक्स गुणसूत्र और माता का एक्स गुणसूत्र भाग लेता है, क्योंकि यहाँ पर समयुग्मजी या होमोजाइगस अवस्था बन जाती है। पुत्रों में देखा जाए तो पुत्रों में केवल एक एक्स गुणसूत्र होता है जो माता से प्राप्त होता है और वाई गुणसूत्र पिता से प्राप्त होता है। यहीं पर बताते चलें कि यदि आपको मनुष्य में लिंग निर्धारण कैसे होता है नहीं पता है तो मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग देख सकते हैं। उसमें मैंने डिटेल से समझाया हुआ है, बताया हुआ है अच्छी तरह से, आपको तुरंत समझ में आ जाएगा कि कौन सा गुणसूत्र किससे प्राप्त होता है, तो लड़का बनता है या लड़की बनती है। तो पुत्रों में एक्स गुणसूत्र माता से और वाई गुणसूत्र पिता से मिलता है। पुत्रियों से यह एक्स गुणसूत्र दूसरी पीढ़ी में पुत्रों में जाता है, अर्थात पुत्रियों से नातियों में जाता है। इस प्रकार की वंशागति को क्रिस क्रॉस वंशागति कहा जाता है। विषम युग्मजी पुत्रियों को लिंग सहलग्न जीन का वाहक माना जाता है अथवा वाहक कहा जाता है। यानी जो विषम युग्मजी पुत्रियां होती हैं उन्हें लिंग सहलग्न जीन का वाहक माना जाता है। आइए अब मनुष्य में लिंग सहलग्न वंशागति के कुछ उदाहरण समझ लेते हैं। तो लिंग सहलग्न लक्षणों की वंशागति को स्पष्ट करने के लिए सामान्य रूप से दो उदाहरण है। पहला है वर्णांधता या ब्लाइंडनेस, Colourblindness को कहा जाता है, और दूसरा है हीमोफीलिया। तो सबसे पहले आपको पहला उदाहरण वर्णांधता अथवा Colourblindness के बारे में समझा देते हैं। तो वर्णांधता अथवा Colourblindness से पीड़ित व्यक्ति लाल तथा हरे रंग की पहचान सरलता से नहीं कर पाता है, यानी जो वर्णांधता से पीड़ित है अथवा Colourblindness से पीड़ित व्यक्ति लाल तथा हरे रंग की पहचान सरलता से नहीं कर पाता है। इसे लाल हरा अंधापन या प्रोटोन दोष या डेल्टोनिज्म भी कहा जाता है। इसका जीन एक्स गुणसूत्र पर स्थित होता है और वाई गुणसूत्र पर युग्म विकल्पी का अभाव होता है। तो इस तरह से ये हो जाएगा। यदि स्त्रियों में देखा जाए तो स्त्रियों में एक्स एक्स तथा पुरुषों में एक्स वाई लिंग गुणसूत्र पाए जाते हैं। इसीलिए स्पष्ट हुआ कि स्त्री केवल तभी वर्णांध हो सकती है जब उसके दोनों एक्स गुणसूत्रों में वर्णांधता के लिए अप्रभावी जीन्स हों, लेकिन पुरुषों में केवल एक ही अप्रभावी जीन्स होने पर भी वर्णांधता हो जाती है या वर्णांधता हो सकती है। चलिए देखते हैं कैसे। तो पहले में है, यदि वर्णांध पुरुष और सामान्य स्त्री है और दोनों का विवाह करवा दिया जाता है, यानी वर्णांध पुरुष है और सामान्य स्त्री है, इन दोनों का विवाह हो जाता है तो संतानें कैसी होंगी, इस चित्र के माध्यम से समझ लेते हैं। देखिए, ये वर्णांध पुरुष के गुणसूत्र एक्स वर्णांधता का चिन्ह लगा हुआ स्टार वाई है और ये स्त्री के गुणसूत्र एक्स एक्स हैं। वर्णांधता को स्टार से दिखाया गया है, मैंने अभी आपको बताया। तो वर्णांध पुरुष तथा सामान्य स्त्री है। अब इन दोनों के बीच में क्रॉस कराया जाता है या इन दोनों के बीच में संकरण कराया जाता है, तो क्रॉस कराने पर सभी संतानें सामान्य होती हैं। तो इसमें लड़कों को एक्स गुणसूत्र माता से तथा वाई गुणसूत्र पिता से मिल रहा है, इसलिए सभी लड़के सामान्य हुए। लड़कियों में एक्स गुणसूत्र माता से तथा पिता से वर्णांधता वाला एक्स गुणसूत्र मिलता है, तो इन्हें वर्णांध होना चाहिए, लेकिन सामान्य होती हैं। कैसे? तो बता दूं कि प्रभावी एक्स जीन अप्रभावी एक्स स्टार यानी एक्स वर्णांधता वाला जीन को प्रदर्शित नहीं होने देता है, इसीलिए वर्णांधता के लिए एक जीन होने पर भी सभी लड़कियां देखने में सामान्य होती हैं। कुल मिलाकर कहा जाए तो एक वर्णांध पुरुष और सामान्य नारी की एफ वन संतानों में से केवल पुत्रियों में ही वर्णांधता का जीन जाता है, क्योंकि यह पुरुष के एक्स गुणसूत्र में स्थित होता है, इसलिए इन पुत्रियों में वर्णांधता विकसित नहीं होती है, क्योंकि ये संकर हैं, अर्थात इनमें पिता से प्राप्त एक सुप्त जीन है और माता से प्राप्त एक प्रबल जीन है। अब यदि इन पुत्रियों का विवाह सामान्य पुरुष से कर दिया जाए तो इनकी आधी संतानें वर्णांध होंगी अथवा ब्लाइंडनेस होंगी या Colourblindness होंगी। वर्णांध पुरुष तथा वाहक स्त्री हो तो क्या होगा, यानी अब अगर वर्णांध पुरुष है और वाहक स्त्री है तो क्या होगा। चित्र में देखिए, ये वाहक स्त्री के गुणसूत्र हैं और ये वर्णांध पुरुष के गुणसूत्र हैं। इन दोनों के बीच में विवाह कराने पर 50% पुत्र वर्णांध हुए, 50% सामान्य हुई और 50% जो पुत्रियां हैं ये वर्णांध हुई तथा 50% जो पुत्रियां हैं ये रोग की वाहक हुई हैं। तो कुल मिलाकर के वर्णांध पुरुष तथा वाहक स्त्री होने पर इस तरह से संतति उत्पन्न होती है। अब यदि सामान्य पुरुष तथा वर्णांध स्त्री है तो उसकी संतानें कैसी होंगी, इस चित्र में समझ लेते हैं। जब कोई सामान्य पुरुष किसी वर्णांध स्त्री से विवाह करता है तो उसके सभी पुत्र वर्णांध होते हैं तथा सभी पुत्रियां इसमें जीन की वाहक होती हैं, यानी इस जीन की वाहक होती हैं। इस चित्र में देखिए, इसमें सामान्य पुरुष के गुणसूत्र हैं और ये वर्णांध स्त्री के गुणसूत्र हैं। इन दोनों का क्रॉस कराने पर इनके सभी पुत्र वर्णांध पैदा हुए हैं और सभी पुत्रियां इनके जीन की वाहक पैदा हुई हैं। अब यदि सामान्य पुरुष है तथा वाहक स्त्री है तो क्या होगा? तो सामान्य पुरुष और वाहक स्त्री होने पर उनके बीच में क्रॉस कराने पर 50% पुत्र वर्णांध तथा 50% पुत्र सामान्य होते हैं और ऐसे ही 50% पुत्रियां इनके जीन की वाहक होती हैं तथा शेष पुत्रियां जो 50% बची हुई हैं वो सामान्य पैदा होती हैं। तो सभी वर्णांधता के उदाहरण हो गए हैं। चलिए अब हीमोफीलिया के उदाहरण को समझ लेते हैं। तो हीमोफीलिया की वंशागति, इस रोग में चोट लगने पर रुधिर का थक्का नहीं बनता है और रुधिर बहता रहता है, यानी रुधिर जमता नहीं है, जिसके कारण रुधिर बहता रहता है। रुधिर स्राव के कारण रोगी की मृत्यु भी हो सकती है। यह अप्रभावी लिंग सहलग्न रोग है, यानी जो हीमोफीलिया है, जो वंशागति होती है इसकी, वह अप्रभावी लिंग सहलग्न रोग है जो अधिकतर पुरुषों में होता है। हीमोफीलिक लक्षण का जीन अप्रभावी होता है और एक्स गुणसूत्र पर स्थित होता है, वाई गुणसूत्र पर इसका युग्म विकल्पी नहीं होता है। चलिए इसके कुछ उदाहरण से आपको इसको समझा देते हैं। पहला है हीमोफीलिक पुरुष तथा सामान्य स्त्री द्वारा हीमोफीलिया की वंशागति, यानी पुरुष क्या है, हीमोफीलिक है और स्त्री क्या है, सामान्य है। तो इसमें होता क्या है, किसी हीमोफीलिक पुरुष के द्वारा जब किसी सामान्य स्त्री से विवाह किया जाता है तो उसके सभी पुत्र सामान्य होंगे, लेकिन सभी पुत्रियां इस रोग की वाहक होती हैं, यानी सभी पुत्रियों में हीमोफीलिया हो जाती है, लेकिन जो पुत्र होते हैं वो सभी सामान्य होते हैं। ये शर्त कौन सी थी? जब पुरुष हीमोफीलिक है और स्त्री सामान्य है तब। अब दूसरा उदाहरण लिया जाए, अगर सामान्य पुरुष है और हीमोफीलिक जीन्स की वाहक स्त्री है तो क्या होगा, यानी स्त्री हीमोफीलिया से वाहक है और सामान्य पुरुष है, तो किसी सामान्य पुरुष द्वारा किसी ऐसी स्त्री से विवाह करने पर जो हीमोफीलिया जीन की वाहक है उसके 50% जो पुत्र हैं इस रोग से प्रभावित होंगे और 50% जो पुत्रियां हैं वो हीमोफीलिया जीन की वाहक होंगी और शेष 50% पुत्र और पुत्रियां सामान्य होंगी। इस तरह से हो जाएगा। फिर अगर अगला देखा जाए, हीमोफीलिक पुरुष तथा हीमोफीलिया की वाहक स्त्री है तो इनकी वंशागति में क्या होगा, जब हीमोफीलिया से पीड़ित पुरुष उस स्त्री से विवाह करता है जो हीमोफीलिया के जीन की वाहक है तो 50 प्रतिशत पुत्र तथा 50 प्रतिशत पुत्रियां इस रोग से पीड़ित हो जाते हैं तथा शेष 50 प्रतिशत जो पुत्र होंगे वो सामान्य रहते हैं, परंतु जो शेष 50 प्रतिशत पुत्रियां बची हैं वे जीन की वाहक हो जाती हैं। तो इस प्रकार से ये हो जाएगा। अगर अगला उदाहरण देखा जाए, सामान्य पुरुष है और हीमोफीलिया से ग्रस्त स्त्री है तो क्या होगा? तो जब कोई सामान्य पुरुष किसी ऐसी स्त्री से विवाह करता है जो हीमोफीलिया से ग्रस्त है तो उसके सभी पुत्र हीमोफीलिया से ग्रस्त होंगे तथा सभी पुत्रियां इसके जीन की वाहक होंगी। यानी अगर सामान्य पुरुष है और हीमोफीलिया से ग्रस्त स्त्री है, दोनों का विवाह हो जाता है तो उसके जो पुत्र होंगे, पुत्रों में कैसा प्रभाव पड़ेगा? जो हीमोफीलिया से ग्रस्त है तो सभी पुत्र हीमोफीलिया से ग्रस्त होंगे और जो सभी पुत्रियां हैं वे जीन की वाहक हो जाएंगी। तो इस प्रकार से आज मैंने आप लोगों को लिंग सहलग्न लक्षणों के बारे में बताया, जिसके अंतर्गत वर्णांधता क्या होती है और हीमोफीलिया क्या है, उसके बहुत सारे उदाहरण भी बताए। आशा है आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन नए वीडियो की मिल जाए। धन्यवाद।